हाई दोस्तों मैं दुरगेजिया स्वाल दोस्तों आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं जिला सिच्छायों पर से चल संस्थान अर्थात डिस्टिक एजुकेश इंस्टिूट आप टीचर एजुकेशन और ट्रेनिंग डायट यह आपके सेलवस के लिए महत्तोपूर्ण है इस आधार पर 1987 से प्रतेग जिला अस्तर पर जिला सिच्छा और प्रसेच्छन संस्थानों की अस्थापना का कार आर्यम हुआ मतलब यहां से प्रशना सकता है किस सिच्छा नीती मानि 1986 सिच्छा नीती के अनुसंसा पे के आधार पर 1987 से प्रतेग जिला पर सिच्छा संस्थानों की अस्थापना का कार प्रारम किया गया मानि राशना सिच्छा नीती 1986 के आधार पर 1987 से प्रतेग जिले में डायट के कार को प्रारम किया गया आगे दोस्तों है यह राज अस्तर से लेकर ग्राम अस्तर के सिच्छा संस्थानों की बीच कड़ी के रूप में कार करता है अगला जो है इसका मुल उद्धेश सचा सथाओं जिला से च्छा बोड़ विध्याले संगम संकुलन आधिको से चिक सलायों मागदर सन देना अब आगे आता है अपका जिला से क्शायों की पूछा गया है। में कई बार पूछा जा चुका है कि डाइट की कितने विभाग होते हैं। तो आप जानते रहिएगा डायेट के कूल साथ विभाग होते हैं जो करम से हैं सेवा पूर्शिच्छड परसिच्छड विभाग, कार्यानुभव विभाग, जीला संस्थाई काई, सेवारत कार्यक्रम छित्री संपर्कियों प्रवर्तन समुन्ने विभाग, पाथिकरम सामागिरी विकाओ से मुल्यांकन विभाग, साचिक तकनीकी विभाग, नियोजोनियों प्रभंधन विभाग, यह साथ प्रहुप विभाग है जिससे आप लोग पढ़ लीजेगा यह परिच्छा में प्रस्ण आ सकते हैं कि ने लिखित में से कौन सा डायेट का व सब विभाग है तो इक पर मैं पुना रिपीट कर देंगा सेवापूर, सिच्छा प्रस्ण विभाग, कारेनभो विभाग, जिला संसाई काई, सेवारत कायकरम छेत्री संपरिकों प्रवरतन समन्न विभाग, पाठिकरम सामागिरी विकाओ से मुल्यांकन विभाग, तकनीक दोस्तों, प्रमुक कंवर क्या है? सिवा पूर, संदर वैकतियों को पर सेचित करना, विद्ध्यालों की, पर दाना ध्यापगों के लिए संस्थाकत नियोजन, और प्रभन दन की कास्वां सांचालित करना, सवज़सिछा अभियान को सफल बनाने में स्व्योंकरना यह महत प्रसिच़ की ब्यवस्था करना यह डायट का उस्ट्व प्रमुक कार्य है अब आगे हम लोग पढते हैं जिला से चऱ प्रसिच़ सन्थान में प्रसिच़ डायट मेंटर दोस्तो इसमें बालकों को परामर्स और निर्देशन परदान करने है थो जिले में जिला से चणपशेषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषष यद्यपी इस संसा का मुख्यकार तो अध्यापकों का प्रश्चण देना है लेकिन यह उन्हें सिच्छण हेतु मनवग्यानिक विधियों का भी प्रश्चण देता है मतलब यह क्यों ध्यापकों के लिए लेकिन उनके सिच्छण हेतु मनवग्यानिक विधियों का भी पुछे जाने की संभावनाय भी रहती है प्राया अब आगे हैं दोस्तों कि परिवेच्षण और निरेच्षण तंत्र यह भी उसी के अंतरगात आता है इसमें एडम्स के अनुसार परिवेच्षण संस्थानों के सुधार के लिए एक नियोजित कारिकरम है विल्सन के अनु बिद्यालों की परस पर तुल्ला करते हुए विकास की सही रिषा का ज्यान का मुख्य ध्यापक को कराता है माने परिष्षक जो है यह कई बिद्यालों का परिष्षण करता है और बिद्यालों की तुल्ला करता है और सही रिषा का मुख्य ध्यापक कराता है आगे हम लोग संसाधन केंद्र जिसे ब्यार्सी क्याते है ब्लाक रिसोर्स सेंटर यहांसे प्रशन ब्लाक संसाधन केंद्र का जो समन्यक ब्लाक के समस्त विद्यालों का परवेच्छन करता है यह मतलब ब्यार्सी क्या करता है समन्यक ब्लाक के समस्त विद्यालों का परवेच्छन करता है इस परेच्छण के आधार पर अपने विचारों को उच्छ अधिकारी से तक पहुचाता है उसको ओगत कराता है ताकि विद्याले से प्रवंदनों परसासन को सुधार अधा सके मतलब जो बियार्सी का जो सबसे प्रमुकार है वो अपने बलाग के जितने विद्याले हैं उनका दौरा करके और उसके आधार पर जो उसके बिचार होते हैं वो उच अधिकारियों से उससे आउगत कराना ताकि विद्याले प्रबंदन का प्रसासन में सुधार किया जा सके या उसे सुधार आजा सके अगला है नियाय पंचायत संसादन के समण्य की भूमिका दोस्तों इसमें क्या होता है नियाय पंचायत संसादन के समण्य के परिच्छक अधिकार के अंतरगत नियाय पंचायत के समस्ति विद्याले आते हैं यह महत्रपूर है और इसका जो प्र उचाता है साथ ही सिच्छण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी बनाने के लिए नवीन सिच्छण विदियों का परदासंत था ज्यान कराता है यह दोस्तों का सबसे महात्य पूर्ण कार इस बार पूर्णा देख लीजेगा इसका कार क्या है प्रबंधन विद्यालाई प्रबंधन सिच्छकों की न्युक्ति विद्याले भावनाज समदी सूचना अपने अधिकारियों तक देना तथा सिच्छण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावसाली बनाने के लिए नवीन विदियों का परदासंत था ज्यान कराता है आगे देखते हैं एबियस से सहायक बेसिक सिच्छा अधिकारी की भूमिका ये बलाग अस्तर पसिच्छा अधिकारी होता है तथा बलाग के विद्यालों की प्रबंधन विवस्ता में सहायक बेसिक सिच्छा अधिकारी की भूमिका होती है इसका मुख्य कारे नवीन बिद्यालों के निर्माण बिद्यालों का परविच्छन वा निरिच्छत था सुधार है तू समय समय पर निर्देशन देना दोस्तों ये एवियसे का काम होता है जो ब्लाक अस्तर पर सिच्छा का अधिकारी होता है आगे हैं उप बिद्यालों निरिच्छक की भूम का उप बिद्यालों निरिच्छक अपने परविच्छक के आधार पर प्रधाना चारे को बिद्यालों के प्रवंधन समय सुझाओ देता है बेसिक सायक सिच्चा के अधिकारी भी सायतावा निरेशन का पारण करते हैं ता सिच्चण अधिगम प्रक्रिया को प्रभासाली बनाने के बिभिन सुझाओ देते हैं अगे दोस्तों जो महत्पूर हमारे लिए है यह है जिला समोन्यक की भूमिका बलाग संसादन केंद्रो का निरेशन परवेचन करना बलाग के सभी समय को की बैठक बुला कर सिच्चण की नवीन विलियों पर चर्चा पर चर्चा करना जिला समोन्यक की यह प्रमुक कार है अगला है बैसिक सिच्चा अधिकारी की भूमिका इसे आप विजश्य क्याते हैं इसका देख लिए हम लोग इसका सबसे महत्पूर कार क्या है बेसिक सिच्छा अधिकारी जीले की बेसिक सिच्छा का प्रमुक अधिकारी होता है यह जीले के प्राथिंग विद्यालों समंदित समस्किरिया कलाब विवस्था सिच्छकों की नियुक्ति आज के लिए जिम्मेदार होता है समूधायों विद्यालों की सहयोगी समितियां समूधाय को अंग्रेजी में कमिनीटी कहते हैं कमिनीटी सब्सक्राइब कम C O I M कम एक साथ मियूनिस सेवा करना से मिलकर बना है इसका साबडिक अर्थ है एक साथ सेवा करना होता है अर्थात बौगार्स के अनसार समुदाए एक ऐसा समाधिक समू है इसमें कुछ महत्रा में हम भावना हम की भावना होती है और यह एक चित्र बिस्येस में रहता है समुदावे बिद्यालेग में संबंध जान डीमनी क अनुसार सबसेट अथा अंतियंद बुद्धिमान माता पिता अपने बच्चों के लिए चाहते हैं समुदाय सभी बच्चों के लिए वही चाहता है अतास पश्ठे की बिद्यादय के प्रबंधन में प्रबंधन और प्रसासन में समुदाय की महत्वण भूम क्या होती है बिद्यादाई के प्रशाशन में शायोग देने के लिए निम्न समितिया क्राम करती है पहला ग्राम सिच्छा समिति यह आपके लिए महत्त्रपूरा है अस्थाइन नियम 1972 का सनुचोपचत्र संसोदन किया गया मतलब यह नियम में 1975 में संसोदन किया गया आगे है उत्तर प्रदेश पंचायत राज एक्ट उन्यस्व साथालिस के धीन या निश्चित किया गया कि प्रते गाउं में एक समित सब अस्थापित की जाएगी जिसके ग्रामिड सिच्छा समित के नाम से जाना जाएगा अब ग्रामसिच्छा समित के सदस कौन कौन होंगे ग्रामसभा का प्रधान अध्यच्छ मुखिया का जता है वह इसका क्या होगा अध्यच्छ होगा बेसिक बिद्याले के चात्रों के तीन सरच्छा के अभिवावक जिसमें एक महिला होती है जिसमें एक महिला भी होनी चाहिए यह उप बिद्याले ने च्छक दोरा मनुनित किये जाते हैं आगे तीसरा है बेसिक बिद्याले का प्रदाना ध्यापक एक से अधिक बिद्याले होने पर वरिष्टम प्रदाना ध्यापक इस समित का सच्यू होता है एक बार आप ध्यान से पढ़ लीजेगा समझ लीजेगा कि बिद्याले के प्रदाना ध्यापक एक से अधिक बिद्याले होने पर वरिष्टम प्रदाना ध्यापक इस समित का सच्यू होता है आगे ग्राम सिच्चा समित के कार क्या क्या कार इसके बिद्याले के समानों में सुधार के सुझाओ देना सिच्चकों के उपस्ति और समय के आने के समन्द में जीला बेजिच्चा धिकारी को जानकारी देना बेसिक बिद्यालों की जाच करना ये इसके तीन प्रमुक कारे हैं आगे हैं बिद्याले प्रबंधन समिति निसुलक एमम अनिवार सिच्छा का अधिकार अधिनियम 2009 की धारा 21 के अंतरगत बिद्याले प्रबंदन समित के गठन का प्राउधान किया गया है प्रतीक दो वर्स इस समित का पुनर गठन किया जाएगा इस समित का गठन अनुदानित विद्यालों के अतरिक गर अनुदानित विद्यालों में भी किया जाएगा आगे हैं विद्याले प्रबंदन समित में 15 सदस होंगे यह ध्यान दीजेगा विद्याले प्रबंदन समित में कुल 15 सदस होंगे जिनमें 11 सदस बालकों के मातापिता होंगे 50% सदस महिलाएं होंगी या मातपूर्ण है इसको आप लोग समझ लीजेगा कि विद्याले प्रबंद समित में 15 सदस होंगे जिनमें 11 सदस बालकों के मातापिता अभिवाख होंगे उसमें भी लगबग 50% महिलाए होंगे बिद्यालब प्रबंद समित के सरच्छन सदस्यों में से एक सदस अनसुचित जाती एक अनसुचित जाती और पिछड़ा वर कमजोर वर कें बालकों को माता पिता अथो सरच्छन का समलित होंगे बिद्याले प्रबंद समिति के सरच्छन सदस्यों में से एक अनसुचित जाती यसी स्टी ओबिसी तक कमजोर वर के बालकों के माता पिता अत्वा सरच्छन समलित होंगे आगे हैं बिद्याले प्रबंद समिति विद्याले के प्रवंदन प्रशासन क्रिया कलाब आजी सभी गद्विदियों की देखभाल के जिम्मेदारी विद्याले प्रवंदन समित की होती है मातर सिचक संग माता को विद्याले से जोड़ने के लिए मातर सिचक संग की अस्थापना की गई मात्र सिच्छक संग के प्रमुक जो उद्देश है वा निम निखीत है हम लोग पड़ते हैं मात्र सिच्छक संग के जो प्रमुक उद्देश है मात्atching में सिच्छक परती जागुरता उत्पन्न करना महिलाओं को उनकी सक्ति अधिकार करतब्यों का ज्यान कराना फिर बिद्याली सिच्छा में महिलाओं की भागेदारी को बढ़ाना यह मात्री शिच्छा का प्रमोक उद्यस था अब मात्य शिचक संका स्वरूप अध्यच मात्य विवावक में चुना जाएगा मात्य विवावक में से मात्य शिचक संका जो अध्यच चुना जाएगा उपाध्यच विद्याले के पधानाचार तता कच अध्यावक में से कोई एक होगा मंत्री मंत्र देकाम अध्यापकों में से चुना जाएगा उपमंत्री मात्ता अभिवावकों में से कोई एक चुना जाएगा कोसाध्यच मात्ता अभिवावकों में से कोई एक चुना जाएगा माने केवल उपाध्यच विद्याले के प्रचार तदा कच अध्यापकों में से कोई एक हो सकता है मंत्री अध्यापकों में से कोई एक चुना जाएगा बाकि सभी पद चाहे अध्यच हो चाहे उपमंत्री हो कोसाध्यच हो या मात्र अभिवावकों में सही चुना जाएगा आगे हैं मात्र शिचक संग की बैठक प्रतेक सनीवार या रविवार के दिन दोपहर के बाद होगी या मात्र पूर्ण है मात्र सिचक संग के जो बैठक है प्रतेक महिने में सनीवार या रभीवार के दिन दोपहर के बाद होगी या मात्र पूर्ण है आप सब के लिए मात्र सिचक संग के कार क्या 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 कार है बिद्याले में बालिकाओं के नामंकन को बढ़ाना ताकि सरसिच्छा नभियान का जो प्रमकोदेश है कि बालक और बालिकाओं को समान सिच्छा देना सिच्छा के समान उसर प्रदान करना उसकी पूर्टी हो सके या उसकी पूर्टी हो सके इसलिए विद्याले में बालिकाओं के नामनकन को बढ़ावा देना मातर शिचक संग का कारियों में से सबसे प्रमुक है बालिकाओं को समुचित विकास को बढ़ावा देना ताकि वो भविस्व में लड़कों के साथ या बालकों के साथ कंदे से कंधा मिलाकर चल सके बालिका सिच्छा के प्रती लोगों को प्रेरीद करना ये मात्र सिच्छक संग का प्रमुक कारियों में एक है अब अभिवावक सिच्छक संग ये भी महत्वपूर हैं बालक के सच्छी विकास में सिच्छक तता अविवाकों की महत्पूर भूमिका होती है। इसलिए प्रगत सिल सिच्छा विवस्था में अविवाकों को समलित किया जाता है। ताकि बालक का समुचित विकास किया जा सके। अब महिला प्रेरगदल का कारे। बिद्याले बुस्ता तथा मानिवी संसादन में महिला प्रेरगदल की प्रमुक भूमिका है महिला प्रेरगदल का प्रमुक कारे ग्रामीर और सारी सिच्चत महिलाओं को सिच्चा देने सिच्चा के महत तो बताना ताकि अपनी बालकों को बिद्याले भेजने के लिए प्रेरित किया जा सके अब महिला प्रेरिक दल द्वारा बिद्याले की महिला प्रेरिक दल द्वारा बिद्याले की विवस्था में स्वयम सहयोग किया जाता ता अन्य वेक्तियों के लिए प्रेरित किया जाता है मीना मंच यह महत्वपूर यहां से प्रस्ण आते हैं और यहां बेटीसी में प्रस्ण थे मीना मंच आपके लिए महत्वपूर है सरकार द्वारा बालिका सिच्चा को बढ़ावा देने के लिए मीना मंच योजना को संचालित किया है इस सच्छिक्स योजना के अंतरगत मीना नामक बालिका के प्रमुक भूमिका को परदरसित किया गया है मानि मीना नामक बिद्याले बालिका के जो भूमिका है वो उसका परदरसित किया गया है कि मीना एक बिद्याले में जाने के लिए या परवेश के लिए पढ़ाई के लिए किस तरह सांगर्स करती है और अपने आपको उसके प्रती सफल बनाती है या इसका सबसे प्रमुक उद्देश है इसलिए मीना मंच काफी मातपूर है मीना मंच का प्रमुक उद्देश देख लेते है मीना मंच का मुक उद्देश एक ऐसा मंच उपलवद कराना है बालकों को जहां बालिकाएं अपने विचार भानाओं और सिमाओं को ब्यक्त कर सके या मीना मंच का सबसे प्रमुक उद्देश है अगला बालिकाыं में नेतुत च्मता को बिक्सित करना भी मीना मन्जप का सबसे प्रमुक कारी है आगे बालिकाओं को बीवा की आयू ग्यान का कराना ऐसा नहीं है कि जो बालिकाओं हैं उनकी अल्प आयू में बीवा कर दिया जाए जो बीवा की आयू है वो लड़कियों की 18 साल लड़कों की 20 साल पूरा करने के बादी बीवा के योग्यों आगे है सरकारी एम गैर सरकारी संगतन उत्तर प्रदेश की प्रात्यमिक सिच्छा प्रसासनिक वेकेंदी करोन की दृष्ट से महत्पूर रही है यहां प्रियाब समय से सिच्छा अस्थानी निकायों के अधिन रही है ग्रायमिर सिच्छों की सिच्छा प्रसासनिक वेकेंदी करोन की दिश्टि से महत्पूर रही है यहां प्रियाब समय सिच्छा अस्थानी निकायों के अधिन रही है ग्रामिर छेत्रों की सिच्छा ब्युस्ता पर जिला परिश्द का नियंद तर रहा है 1972 में उत्तर परदेश बेसिक सिच्छा अधिनियम के असित्त में आने के बाद प्राथिंग विद्यारे को इसके आधिन रखा गया उत्तर परदेश सासंद्वर समिधान के 73 संसोदन की मूल भावना के दिश्टिगत रखते हुए एक जुलाई उन्नोई सो नियान बेखो ग्राम पंचायतों को प्राथिंग विद्यालेओं अनव चारी सिच्छा था प्रावन सिच्छा के कार के सिच्छा के कार अस्थानांत्रित करने का नियान लिया गया है यह था आपका एक सरकारी सिच्छा के अंदर अधिन करना यह तिहत्रों समिधान संसोदन को जो मूल भावना को दिश्टिगत रखते हुए एक जुलाई 1999 को ग्राम पंचायतों को प्रावन सिच्छा के कारे अस्थानत्रित करने का निया गया आगे देखिए गैर सरकारी संक्टन जिसे एंजियो करते हैं नौन गौर्मेंट और्गनाइजेशन गैर सरकारी संक्टन एक ऐसी विचार धारत से संबंदित है जो की अच्छे नागरिकों के निर्माड के इसके लिए सदय और तत्पर रहती है और कार करती है अब हम लोग देखते हैं कि NGO का जो संक्टन था इसका सबसे प्रमुक उद्देश क्या था प्रमुक जो थे पहला भारत के भावी नागरिकों में नागरिक्ता के गुणों का बिकास्त करना जिससे की वराष्ट के लिए उप्योगी सिद्धो सके दूसरा बुद्धिमानियम कर्मठिबक्तियों के समू का निर्माड जो के राष्टियों समाज की प्रती समर्पन भाव से कर सके तीसरा था विभिन प्रकार के राष्टि आपदाओं एवं दैवी विपत्तियों में असहाय नागर्गों की साहता करन था उनको सामान इसलिक पुछाना यह था अपके इनलियों को सबसे परमुकार मैंने भी आपको पताने का प्रयास किया यहां से प्रस्थाने की संभावना है क्योंकि इस बार आपको सेलबस में इसे रखा गया है तो यहां से प्रस्थाना सकता है कि आपका सरकारी क्या संग्टन का कब भी लाइक किया गया तो यह हो जाएगा एक जुलेई 1999 में पर ग्राम पंचायतों कि विद्यालों अपचारी से इच्छा था पर उट से इच्छा कार को मैं साधिर करने का नेड़े लिया गया और इसके बाद में आपके लिए जो बहतर होगा मैं आपके लिए जल्द से जल्द वीडियो उपलब्द कराऊंगा जो आपके केताबों में नहीं उपलब्द हो पा रही है अगर यह आपको बहतर लगा होगा शेर कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा क्योंकि वीडियो बड़ा लेंदी हो गया किन्तों यह महत्पूर था इसलिए मुझे मजबुरीम बनाना पड़ा फिर भी आप सब के आगामी परिच्छा के लिए बेस्ट आप लग जय हिन जय भारत